देख सकते हैं Cinema SB350 में मौजूद हम तीनों सोर्सेस देख सकते हैं No.1 HDMI 2nd is the optical chamber 3rd is the aux chamber Cinema Bus SB350 में ही soundbar में मौजूद wireless subwoofer streaming के लिए आप यहां एक बटन देख सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं soundbar subwoofer pairing का बटन आपको यहां पर देखने को मिल सकता है जिसकी मदद से आप अपने soundbar को wireless subwoofer के साथ कनेक कर सकते हैं उसी के साथ में आप देख सकते हैं soundbar को activate करने के लिए main power supply board है plus on off button है soundbar को activate करने के लिए हम लोग main power source में two pin connector को insert करते हैं और soundbar को हम लोग on कर देते हैं आप देख सकते हैं कि soundbar activate हो चुका है soundbar के साथ ही मौजूद हम लोग उने subwoofer को भी install किया है subwoofer की installation के साथ ही आप जैसा कि देख पा रहे हैं यह blue color का illumination blink हो रहा है ठीक ऐसा ही blue color का illumination हमें soundbar के पीछे भी देखने को मिलता है जैसा कि हम देख सकते हैं कि soundbar में भी ठीक इसी तरीक का blue color का illumination लज़र आ रहा है एक बात मैं जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि जब यह blue color का illumination blink करता है तब soundbar pairing के लिए ready होता है और जब यह consist stable हो चुका होता है that means आपकी wireless soundbar आपके wireless subwoofer के साथ में correct हो चुकी है soundbar में मुझूद जैसा कि हमने बताया था तीन sources हैं HDMI, Optical and Aux हम लोग soundbar में audio input लेने के लिए optical cable का इस्तमाल करेंगे optical cable, optical chamber के अंदर insert की जाएगी इस optical cable की मदद से आप अपने audio files को मतलब जैसा कि आप जो भी volume जो आपको आएगा, जो audio जो आपको सुनाई देगा, वो आपको इस optical cable की मदद से सुनाई देगा और इस optical cable का last end आपके DVD प्लेयर के पीछे optical chamber में insert कर दिया जाएगा ये है Cinema SP 350 का remote जहां पर आप हमारे चाड़ों sources को देख सकते हैं, auxiliary optical, bluetooth and HDMI मैं इस remote की बार में बता देता हूं ये HDMI एक ARC channel है, जो की audio return channel है अगर आपके TV में इस तरीकी की facility मौजूद है तो आप अपना audio return channel को HDMI के through भी अपने TV के audio outputs को soundbar में सुन सकते हैं soundbar activate होते ही आप देखेंगे कि soundbar में power का button yellow हो चुका है activate करने के लिए आपको इस power button को एक बार press करना है और press करते ही ये activation के लिए ready है और इसका elimination transfer होकर और इनसे white हो जाता है साथ में ही आप source के button को देख सकते हैं जिसमें तीन अलग अलग तरीके के illuminations हैं आप देख रहे हैं green, orange white white illumination जो है वो HDMI ARC return channel है green आपका channel जो है वो aux के लिए है orange optical को indicate करता है volume minus plus button साथ में ही आप देख सकते हैं surround mode का button जिसमें दो modes है stereo and virtual उसी के साथ में आप देख सकते हैं bluetooth के button को जैसे ही आप अपने किसी भी file को play करना चाहते हैं आपको सिरफ अपने bluetooth को activate करना है soundbar में bluetooth का logo जैसे ही blink करना शुरू करता है आप अपने smartphone पर अपनी soundbar को search कर सकते हैं search की pairing को complete करने के बाद आप अपनी audio files को किसी भी तरीके से connect करके play कर सकते हैं आप जैसे की देख सकते हैं हमने JBL Cinema SB350 को एक DVD clear की मदद के साथ एक LED के साथ में connect किया है हम सभी जानते हैं कि LEDs के micro speakers एक अच्छी performance देने के लिए capable नहीं होते हैं या एक surround sounds देने के लिए capable नहीं होते हैं ये JBL Cinema SB350 आपको एक अच्छा sound experience देने के लिए capable है आप देख सकते हैं आप्टिकल केबल की मदद से हमने DVD player के output या आपकी monitor output को sound bar में transfer किया है optical cable का last point जैसा कि हम बता चुके हैं कि आपके DVD player के last optical chamber में insert किया जा चुकता है अब आपकी sound bar आपको एक अच्छा virtual surround experience देने के लिए ready है और आप अपने monitor input को output में transfer कर सकते हैं आपको आपको एक yearby कि आपकोते हैं आपकोгор आपको बहुत कि आपको कि आपकोच्ग लाबको शाने कर दसमें में समैंते हाऊ झाल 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 झाल